Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए कक्षा ग्यारह के लिए राजनीति विज्ञान की पाठ्य पुस्तक भारत का संविधान सिद्धांत और व्यवहार। ठीक है, आज आपका इसी क्रम में यहाँ पर अध्याय आठवां है। यहाँ पर हम स्थानीय शासन की अवधारणा को जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं मैं क्या क्या डिस्कस करना है। यहाँ पर बात कर लेते हैं हम आज के अध्याय की। तो देखिए यहाँ पर पहला जो हेडिंग है आपकी वो यही पूछा गया है कि स्थानीय सरकार क्यों चाहिए, यानी हमें स्थानीय सरकार क्यों चाहिए। अब देखिए चैप्टर के स्टार्टिंग में यहाँ पर दो कहानियां दी हुई हैं। दो कहानियां यहाँ पर स्थानीय शासन के महत्व को बता रही हैं, स्थानीय शासन के में बता रही हैं कि स्थानीय शासन में किस तरह से जो निर्वाचित लोग व्यक्ति हैं यहाँ पर दोनों, उन्होंने कैसे कैसे काम किया स्थानीय लोगों के लिए। तो वो कहानियाँ यहाँ पर आपको दर्शा रही हैं कि भाई स्थानीय शासन में इन लोगों ने किस तरह से अपने गाँव के लिए, गाँव वालों के लिए काम किया है, तो वो बताया गया है। स्टार्टिंग यहाँ पर हो रही है, एमपी का एक जिला पड़ता है सीहोर। तो सीहोर की एक रहने वाली है निवासी, यहाँ पर एक ग्राम पंचायत है जिसका नाम है जमनिया तालाब करके ग्राम पंचायत है। तो यहाँ से गीता राठौड़ जो है ग्राम जो है यहाँ पर एक रिजर्व सीट से, यानी आरक्षित सीट है। आरक्षित सीट का मतलब आप जानते होंगे, आरक्षित सीट का मतलब होता है एससी या एसटी वर्ग के कैंडिडेट के लिए सीट रिजर्व होती है और इसी वर्ग का कैंडिडेट यहाँ पर खड़ा होता है इलेक्शन में और फिर वो जीत जाता है, तो उसे आरक्षित सीट कहा जाता है। ठीक है, तो 1995 में ये इसी से सरपंच बनी है और पाँच साल बाद फिर से चुनाव जब होते हैं तो लोगों का इनका काम इतना ज़्यादा पसंद आ जाता है कि पाँच साल बाद जब सन 2000 में चुनाव हुए हैं तो इन्हें दोबारा चुन लिया जाता है। अब देखिए इस बार यहाँ पर क्या थी, सामान्य सीट थी। सामान्य सीट का मतलब तो आप जानते होंगे कि यहाँ पर हर कोई कैंडिडेट है, हर किसी भी जात का कैंडिडेट हो, कोई भी जात का कैंडिडेट खड़ा हो सकता है। और जब रिजर्व सीट होती है यानी आरक्षित सीट होती है तो केवल पर्टिकुलर जिन जिन जातियों के लिए यानी एस सी एस टी समुदाय के लिए या फिर ओबीसी समुदाय भी शामिल कर लिया गया है आरक्षित में, तो जिन जो जिस समुदाय के लिए जो राज्य में यहाँ पर है प्रावधान, उस अकॉर्डिंग वही कैंडिडेट वहाँ से खड़ा होता है और सभी लोग जो है उसको लिए वोट डालते हैं, ये बात आपको पता है। तो यहाँ पर बताया गया कि भाई किस तरह से उन्होंने कार्य किया है, यानी ये राजनीतिक रूप से सक्रिय रूप बनकर उभरी हैं, दूरदर्शी नेता बनकर उभरी हैं। इन्होंने जो है जनशक्ति का इस्तेमाल करके वहाँ पर वहाँ के तालाब को पक्का बनवाया है, स्कूल की इमारत बनवाई है, सड़कें वगैरह इन्होंने बनवाई हैं। इसके अलावा नारी जो है यानी वहाँ पर जो महिलाएं वगैरह हैं उनको सामूहिक किया है, सामूहिक रूप से उन्हें सशक्त किया है, उनको जो है घरेलू हिंसा अत्याचार से लड़ने के लिए प्रेरणा दी है। इसके अलावा पर्यावरण के प्रति जागरूकता अपनाई है इन्होंने, यानी गाँव में जो जल प्रबंधन वगैरह को बढ़ावा देने का कार्य किया है। तो इस तरह से इनकी कहानी यहाँ पर दी हुई है। एक अगली कहानी जो है वो कहानी है यहाँ पर एक गांव है तमिलनाडु का जिसका नाम है बेंगे बसल। तो यहाँ की सरपंच की एक कहानी है, यानी यहाँ पर बताया गया, पहले यहाँ पर स्टार्टिंग क्या है कि देखिए चुनी गई है सरपंच। यहाँ पर 1997 में तमिलनाडु की जो गवर्नमेंट है इसने क्या किया है, इसने इकहत्तर सरकारी कर्मचारियों को, यानी यहाँ पर इस गवर्नमेंट ने क्या किया कि इस इकहत्तर सरकारी कर्मचारियों को क्या है दो दो हेक्टेयर जमीन आवंटित की है। और ये जमीन जो आवंटित की गई है ये बैंगे बसल ग्राम की पंचायत के दायरे में थी। अब देखिए समझने वाली बात है, ये किसी व्यक्तियों को यानी कि आम जन को नहीं दी गई है जमीन, बल्कि सरकारी गवर्नमेंट एम्प्लॉइयों को दान की गई है, गवर्नमेंट एम्प्लॉइयों को देने की बात की गई है। और ये किसके क्षेत्र में आ रही है जमीन? ये बैंगे बसल जो ग्राम पंचायत है इसके दायरे में आ रही है। अब देखिए यहाँ पर उच्चतर अधिकारियों ने निर्देश दिए हैं कि भाई ये जिला जो ये जिला जिस जिले में पड़ती है ये ग्राम पंचायत, ये पड़ती है कांचीपुरम जिले में पड़ती है। तो यहाँ के कलेक्टर ने क्या निर्देश दिए हैं, सरपंच को आदेश दिए हैं कि आवंटित जमीन के संबंध में जो फैसला किया गया है उसको मानते हुए वो प्रस्ताव पारित कराए। लेकिन यहाँ पर क्या है भाई, चूंकि बात ये है कि ये जमीन जो दी जानी है किसे दी जानी है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय को दी जानी है। अब ये सरपंच को ये बात नागवार गुजरती है, वहाँ की जनता के लिए बिल्कुल नागवार गुजरती है। क्यों भाई, सरकारी व्यक्ति को जमीन देने की कहाँ बात है, सरकारी देने को सरकारी व्यक्ति को जमीन देने का क्या मतलब है? यानी कि जमीन किसकी है, मान लीजिए ग्राम पंचायत वगैरह की जमीन है तो वो गांव के लोगों की जमीन है, ना कि गवर्नमेंट के एम्प्लॉइयों की जमीन है। ठीक है, यानी गवर्नमेंट के एम्प्लॉइयों को जमीन देनी है, सरकार अपने अपने पैसे से दे, अपने खाते से दे, या उसके लिए उन्हें राशि चुकाए, ऐसा कुछ कर नहीं रही है गवर्नमेंट। यानी ग्राम पंचायत की जमीन फालतू मैंने देने को बोल रही है। तो भाई ये बात बिल्कुल एग्री नहीं करते इस बात से। तो सरपंच ने क्या किया है और ग्राम पंचायत ने मिलकर कलेक्टर के आदेश को मानने से इनकार कर दिया है। कलेक्टर ने क्या किया, जमीन के अधिग्रहण का आदेश दे दिया है, यानी कलेक्टर ने अपने बाहुबल का प्रयोग करते हुए अधिग्रहण का आदेश दे दिया है। लेकिन इस अधिग्रहण के खिलाफ ये लोग यानी कि ये ग्राम पंचायत की जो सरपंच महिला हैं ये और इनका पूरा ग्राम पंचायत मिलकर कहाँ चली जाती है, यहाँ पे चली जाती है, मद्रास हाई कोर्ट में चली जाती है। यहाँ पर एक याचिका डाली जाती है। तो यहाँ पर एकल खंडपीठ यानी सिंगल खंडपीठ जो होती है वहाँ पर जो है कलेक्टर के आदेश को जायज बताया गया है। लेकिन ये सिंगल यानी कि एक एकल खंडपीठ के आदेश से जो है सहमत नहीं है यहाँ पर ग्राम पंचायत वाले। फिर ये क्या करते हैं, जहाँ पर अपील ये करते हैं, यानी ऊपर की खंडपीठ में अपील करते हैं और अगली खंडपीठ में जब यहाँ पर निर्णय आता है तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर वो जो है एकल न्यायाधीश वाला निर्णय है पलट दिया जाता है। यहाँ पर पूरा न्यायाधीशों का पैनल है, वो एक फैसला लेता है, ये ये आदेश देता है कि सरकारी आदेश जो है वो पंचायत की शक्तियों की अवहेलना करता है और ये पंचायत की संवैधानिक हैसियत का भी जो है सरासर उल्लंघन कर रहा है। तो इसलिए ये लिहाजा गवर्नमेंट ने जो आदेश जारी किया है वो बिल्कुल गलत है। तो ऐसे करके ये आदेश को निरस्त कर देती है। तो आप समझ सकते हैं किस तरह से यहाँ पर सरपंच जागरूक थी, वहाँ की ग्राम पंचायत जागरूक थी, तो उन्होंने गलत फैसले को यहाँ पर रोक पाया। तो कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर स्थानीय स्तर पर लोगों ने अपने अपने अधिकारों, यानी इस वाली कहानी से आपको ये प्रेरणा मिलती है कि स्थानीय स्तर पर जो सरकार मनमाने ढंग से स्थानीय जो रिसोर्सेज थे, संसाधन थे, उनको उनका अधिग्रहण करना चाह रही थी, तो उसके खिलाफ कैसे लोगों ने आवाज़ उठाई है, वो यहाँ पर आपको प्रेरणा मिल रही है। तो यहाँ पर स्थानीय शासन से इतना तो समझ में आ गया होगा कि भाई लोगों की संस्थाएं, यानी यानी जन जो आम जन हैं, यानी जो ज़मीनी लेवल पर लोग हैं उनकी संस्थाएं, यहाँ पर आपको पता ही होगा स्थानीय शासन को जो है यहाँ पर संवैधानिक दर्जा जो मिला है, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन जो हुआ है उसके जरिए इन दोनों को दर्जा मिला है। यानी तिहत्तरवें के जरिए जो है जो आपके ग्रामीण परिषद ग्रामीण वालों को और चौहत्तर के जरिए शहरी निकायों को, ठीक है, यहाँ पे ग्रामीण निकायों को मिला है और चौहत्तर के जरिए शहरी निकायों को मिला है, ठीक है। ये बात आप अभी आप देखेंगे आगे चल के। तो यहाँ पर स्तर क्या है, यहाँ पे यही बताया गया है कि भाई गांव और जिला स्तर के शासन को क्या क्या कहते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है इसे स्थानीय शासन कहते हैं। यानी गांव और जिला स्तर का जो शासन है, आपको सभी को पता है कि हमारे भारत में त्रिस्तरीय शासन पद्धति है। तो त्रिस्तरीय का मतलब आप जानते होंगे, यानी कि आप जानते हैं संसद के लेवल पर, ठीक है, यानी आप लोकसभा सीट होती है, यानी हमारे यहाँ संसद होता है, फिर विधानसभा लेवल पर होती है, वो दूसरे स्तर की हमारे यहाँ बोली गई है, ठीक है, विधायक वगैरह आप जानते होंगे। तीसरे स्तर पर आपका यही स्थानीय शासन आ जाता है, यानी आपके यहाँ तीन स्तर की शासन पद्धति है, ठीक है, यानी भारत में जो है तीन स्तर की शासन पद्धति है, त्रिस्तरीय शासन पद्धति है, त्रिस्तरीय मतलब जानते हैं, ठीक है, यानी कि आपका संसद, आपका जो विधायक और इसके अलावा फिर स्थानीय निकाय में जो भी जो चुने जाते हैं प्रतिनिधि, यानी ग्रामीण स्तर पर गांव के निकायों में या फिर जिला स्तर पर, ठीक है, वो तीन स्तर की हमारे यहाँ पद्धति है। तो यहाँ पर रीजन क्या है ऐसे रखने का, रीजन यही है क्योंकि सबसे नज़दीक होती है आम आदमी के। और आप लोग ये लोग ये बात तो आप जानते होंगे, देखिए आपकी समस्याएं कौन सुलझाएगा, जो आपके सबसे नियर बाई होगा। अब अभी कह दिया जाए कि भाई आपके घर से कोई बैठा हो 500 किलोमीटर दूर, क्या वो सुलझा देगा समस्या? नहीं सुलझा पाएगा। ऑब्वियस सी बात है, जो आपके सबसे नज़दीक होगा, सबसे करीबी व्यक्ति होगा, वही आपकी ज़रूरतें, वही आपकी समस्याओं को समझ पाएगा, उन्हें सॉल्व आउट भी कर पाएगा। तो यही सोच रखते हुए स्थानीय शासन को जो है मान्यता दी गई कि भाई स्थानीय ज्ञान और स्थानीय हित लोकतांत्रिक फैसले लेने के लिए अनिवार्य घटक हैं। यानी वास्तव में जो स्थानीय लोग हैं वही स्थानीय जो प्रॉब्लम्स हैं, स्थानीय हितों के बारे में वही सोच सकते हैं, और ये कहीं ना कहीं लोकतांत्रिक फैसला लेने के लिए अनिवार्य घटक भी हैं। तो यहाँ पर इससे एक ये लाभ मिला है स्थानीय शासन की अवधारणा को बढ़ावा देने से। पहली बात तो यहाँ पर लोग काफ़ी नज़दीक आ पाए हैं। लोग नज़दीक आने का अभिप्राय यहाँ पर यह है कि लोकतंत्र में लोगों की सक्रिय सहभागिता हो पाई है। इसके अलावा समस्याओं का समाधान बहुत तेज़ी से हो पाया है, क्योंकि लोगों के स्तर पर ही हो रहा है, खर्चे भी कम हो रहे हैं, तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर वही बताया गया है भाई, गीता राठौड़ वाला आपने मामला देखा, तो एक मामला यानी गीता राठौड़ वाला आपने देखा कि भाई सक्रिय सरपंच के रूप में कैसे भूमिका निभाई है। फिर आपने बैंक बेसल गांव वाली फैसला देखा है यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि भाई दोनों में नहीं यहाँ पर अपनी अच्छी बखूबी भूमिका निभाई है। यहाँ पर जो लोकतंत्र में भागीदारी वाला आप जानते होंगे, यहाँ पर आप जानते हैं गीता राठौड़ की जो कहानी है उससे आपको क्या सबक मिला है, लोकतंत्र में भागीदारी का सबक मिला है। वहीं जो बेंगे बेसल वाली कहानी है ये जवाबदेही को सुनिश्चित कर रही है। यानी कि कहने का मतलब क्या है, स्थानीय शासन की जो अवधारणा है वास्तव में ये दोनों ही सिद्धांतों पर निर्भर है, यानी भागीदारी और किसकी जवाबदेही। यानी जवाबदेही पर भी, यानी हमारे साथ कोई गलत हो रहा है, हमारे संसाधनों के साथ कुछ गलत हो रहा है तो हम आवाज़ उठाएं, यानी हम भागीदारी भी करें, ठीक है, और अगर हमारे यहाँ आसपास में कुछ गलत हो रहा है तो हम उसके खिलाफ आवाज़ भी उठाएं। दोनों ही चीज़ें हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो गीता राठौड़ ने क्या किया है, सक्रिय भागीदारी निभाई है अपनी ग्राम पंचायत के लोगों को, उनको जो है यहाँ पर जो है मोटिवेट करके महिलाओं को यहाँ सशक्त बनाकर वहाँ पर भागीदारी निभाई है। वहीं जो बेंगे वसल गांव है वहाँ पर उन्होंने देखा कि सरकारी आदेश बिल्कुल गलत है, तो उस गलत आदेश के खिलाफ आवाज़ भी उठाई है। तो कहीं ना कहीं जवाबदेही भी सुनिश्चित करती हैं ये। तो इस तरह से आप देख सकते हैं।
यानी हमने ये रखा इसलिए ये है कि भाई आम जनता स्थानीय स्तर पर अपने आसपास ज़्यादा घुली मिली होती है, स्थानीय स्तर पर वो अपने जो समस्याएं हैं वो यही चाहती है स्थानीय स्तर की समस्याएं स्थानीय स्तर पर ही सुलझ जाएं। हम नहीं चाहते कि हमारी स्थानीय स्तर की समस्याएं जो है बड़े बड़े लेवल पर नहीं संसद में पहुंचे, इतना कोई आप जानते हैं इतना पॉसिबल भी नहीं है। तो इसलिए स्थानीय स्तर के ये निकाय स्थापित किए गए हैं। यहाँ पर वही बताया गया है कि भाई आम जनता जो है आपके प्रादेशिक केंद्रीय सरकार से कहीं ज़्यादा परिचित, स्थानीय शासन से ज़्यादा होती है। स्थानीय शासन से परिचित होने का मतलब क्या है कि आपके आसपास के लोग ही यहाँ पर जो है उसका संचालन करते हैं, तो इस वजह से लोग जो है अपने आसपास के लोगों से बड़े आसानी से बेझिझक रूप से मिल सकते हैं। अब देखिए मैं एग्जाम्पल देता हूँ आपको, आपको एक विधायक से मिलना हो, एक सांसद से मिलना हो, ऑब्वियसली बात है आप हेजिटेट होंगे। ऑब्वियसली बात है कि आम जनता, एक आम व्यक्ति यही सोचेगा कि भाई विधायक है, सांसद है, पता नहीं बात करेगा या नहीं करेंगे, या फिर जो है हम हमें जो है मिल मिल पाएंगे या नहीं मिल पाएंगे। लेकिन वहीं आपका एक गांव का सरपंच हो, ठीक है, प्रधान हो, यानी कहीं कहीं सरपंच बोले जाता है, राजस्थान में सरपंच बोला जाता है और यूपी में इसे प्रधान बोला जाता है, ठीक है, या फिर जो है नगर निगम का अध्यक्ष वगैरह हो, तो आप आसानी से वहाँ पे मिल पाएंगे, आसानी से अपनी बात वहाँ पे कह पाएंगे। लेकिन आप वही विधान जो है विधायक वगैरह है या फिर संसद वगैरह है, तो आप एक बार जाने को सोचेंगे, भाई एक तो घर से भी दूर है, आसपास नहीं, आसपास होते तो मिल मिल लेते। तो कहीं ना कहीं जब ये आम जनता के करीब ये सब चीज़ें आ गई तो लोगों ने अपनी परेशानियां जो थी डायरेक्ट उन्हें सॉल्व करवाने के लिए ज़्यादा दूर ना जाके वहीं उनकी समस्याएं सॉल्व हो गई, यानी कि द्रुत गति से उन्हें जो है उनका उनकी समस्याओं का समाधान भी हो गया। तो यही सब चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं कि स्थानीय शासन कैसे कारगर रहा है। मेन बात यह है कि स्थानीय शासन की जो पद्धति अपनाई गई है उससे हमारी लोकतांत्रिक प्रक्रिया मजबूती हुई है, यानी कम कमजोर नहीं हुई है बल्कि मजबूत हुई। मजबूत इसलिए हुई है क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग लोकतंत्र में सक्रिय सहभागिता कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर निकल के आई हैं कहानी के रूप में। अब यहाँ पर ये बताया गया है कि भाई भारत में जो स्थानीय शासन की अवधारणा है इसका विकास कैसे हुआ है, क्या जो तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन लागू हुआ है 1993 में तब से विकास हुआ है या उससे पहले भी हुआ है। अगर हम इतिहास उठा के देखें, अपने देश का इतिहास उठा के देखें, तो हमारे देश में जो स्थानीय शासन पद्धति है ये हमारे प्राचीन इतिहास में भी पाई जाती है, सभा के रूप में मौजूद थी। यानी आपने अगर आरंभिक भारत का परिचय वाली किताब जो पढ़ी है, राम शरण शर्मा जी की जो किताब है, स्टैंडर्ड बुक है, वो पढ़ी है तो वहाँ पे सभा का जिक्र आया है, सभा होती थी, ठीक है। तो प्राचीन भारत में सभा के रूप में मौजूद थे ये, ग्राम समुदाय के रूप में, तो बताया गया है यहाँ पर, ठीक है। दूसरी बात यह है कि अगर आधुनिक समय में अगर हम देखें तो आधुनिक समय में स्थानीय शासन के जो निर्वाचित निकाय हैं वो 1882 यानी कि अठारह सौ बयासी में अस्तित्व में आए हैं, लॉर्ड रिपन के समय में अस्तित्व में आए हैं। जब लॉर्ड रिपन वायसराय था तो उस समय इन्हें क्या कहा जाता था, उस वक्त इसे मुकामी बोर्ड यानी लोकल बोर्ड कहा जाता था। ध्यान रखना, इसे क्या कहा जाता था, मुकामी बोर्ड। देखिए मुकामी जो एक उर्दू शब्द है, हिंदी में इसे लोकल बोर्ड कहा जाता था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये तो बात होगी अठारह सौ बयासी की। उसके बाद आपको पता है अठारह सौ पचासी में जो है राष्ट्रीय जो है आपकी कांग्रेस की स्थापना हुई है। उसके बाद कांग्रेस ने लगातार प्रयास ये किया है कि भाई इनकी जो लोकल यानी कि लोकल बोर्ड वाली जो सरकार है उनको ज़्यादा स्वायत्तता दी जाए, ज़्यादा अधिकार दिए जाए। तो कांग्रेस के दबाव में क्या है, बाद में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, ठीक है, इसमें प्रांतों में फिर ग्राम पंचायतें बनी हैं कुछ प्रांतों में। 1935 के का जो India government of India act आया है इसमें भी यही प्रवृत्ति जारी रही है। यानी जब कांग्रेस का दबाव पड़ा है तो स्थानीय बोर्डों को और कारगर बनाने के लिए 1919 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है इसमें भी तमाम जो प्रांतों में ग्राम पंचायत बनाई गई हैं। 1935 वाला एक्ट आया है वहाँ पर भी यही पद्धति दोहराई गई है। तो यहाँ पर आप नोट कर लेना अगला पॉइंट, ठीक है, यानी कांग्रेस के दबाव में स्थानीय बोर्डों को ज़्यादा कारगर बनाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक और इसी में थर्ड का सब पॉइंट ये लिख लेना। तो ऐसे आपने देख लिया किस तरह से हमारे देश में हमारी स्वतंत्रता से पूर्व जो जो है ये संस्थाएं कैसे बनी हैं, किस तरह से रही हैं, इनका इतिहास आपने देख लिया। इसके अलावा आपको ये तो पता होगा कि महात्मा गांधी जी विकेंद्रीकरण के पक्ष में थे। विकेंद्रीकरण का मतलब आप जानते हो कि भाई शक्तियां किसी एक के हाथ में ना होकर बटी होंगी, ठीक है, इसे विकेंद्रीकरण पद्धति कहते हैं, डिसेंट्रलाइज पद्धति कहते हैं, ठीक है। तो गांधी जी जो थे विकेंद्रीकृत व्यवस्था के पक्षधर थे। इनका मानना था कि शक्ति, जितनी शक्तियां हमारी बटी हुई होंगी, जितनी शक्तियां हमारी स्थानीय स्तर पर होंगी, तो ऑब्वियस सी बात है लोग अपने अपने आसपास मौजूद समस्याओं का निपटारा कर पाएंगे। क्योंकि अगर एक हाथ, एक व्यक्ति के हाथ में शक्तियां होंगी तो ऑब्वियस सी बात है वो सारी सारी समस्याओं का समाधान तो नहीं कर पाएगा, कुछ ही एक, कुछ एक ही कर पाए, कुछ एक का ही समाधान कर पाएगा। तो गांधी, गांधी जी जो थे इस बात के पक्षधर थे। और दूसरा कथन आपको गांधी जी का पता ही होगा कि गांधी जी का आदर्श भी यही था कि आपका जो वास्तविक भारत है वो आप इसके गांव में बसता है। तो जब वास्तविक भारत की झलक आपको गांव में ही देखने को मिलती है तो ऑब्वियस सी बात है गांव के लोगों को इतना ज़्यादा सशक्त बनाया जाए कि वो उनकी सक्रिय सहभागिता भी हो पाए लोकतंत्र में, सक्रिय सक्रिय सहभागिता भी हो जाए राष्ट्र के निर्माण में, तो शक्तियों का विकेंद्रीकरण बहुत ज़्यादा जरूरी था। तो यहाँ पर ऐसे करके गांधी जी जैसे विचारकों के विचार यही थे, ग्राम पंचायतों को मजबूत बनाया जाए। तो ऐसे करके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप अगला पॉइंट यहाँ पर लिख लेना, इसी में ही चौथा पॉइंट। देखिए मैं पॉइंट इसलिए लिखवा दे रहा हूँ, कुछ बच्चों का बार बार यही कमेंट आ रहा है सर आप इस बार नोट नहीं करवा रहे हैं। देखिए नोट करवाने लायक होता है वो मैं नोट करवा देता हूँ। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर महात्मा गांधी कथन भी है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर शुरुआत में था क्या, शुरुआत में ये था कि जब हमारा देश, हमारा संविधान लागू हुआ, संविधान पूरी तरह से आपको पता है पूरी तरह से हमारा 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ है संविधान। तो जब संविधान लागू हुआ तो उस समय ये जो विषय था, स्थानीय शासन वाला विषय था, ये राज्यों को सौंप दिया गया था। और राज्यों में भी ये विषय कहाँ पर था, ये देश के नीति निर्देशक सिद्धांतों में रख दिया गया था। यानी आप लोग ये बात तो जानते हैं कि नीति निर्देशक सिद्धांत जो है ये अदालती बात के दायरे में नहीं आते हैं, यानी कि इन्हें हम फोर्सफुली लागू नहीं करवा सकते। जैसे मौलिक अधिकारों को, मौलिक अधिकार तो अधिकार हैं ही हैं, मौलिक अधिकार को हनन होने पर हम सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। नीति निर्देशक तत्वों में ऐसा नहीं है। नीति निर्देशक तत्व का मतलब यही है, नीति वाले तत्व हैं, राज्य माने या ना माने, यानी सलाह मशवरा मशवरे वाले हैं। इन राज्यों पर निर्भर करता है राज्य कितना इन्हें वरीयता दे रहा है, कितना इन्हें प्रायोरिटी दे रहा है, कितना इन्हें मान रहा है।
तो ये नीति निर्देशक तत्वों में रख दिया गया था, यानी आर्टिकल 40 जो है अनुच्छेद 40 है, तो वहां पर स्थानीय शासन की अवधारणा को रख दिया गया था। कहा गया था कि भाई राज्य इस तरह की उपबंध करेगा जिससे स्थानीय शासन की पद्धति मजबूत हो। आर्टिकल 40 में इस तरह की बात कही गई थी। तो लेकिन आप जानते ही हैं भाई, राज्य कोई भी है, अब गवर्नमेंट यानी आप सभी लोग ये जानते हैं, गवर्नमेंट नहीं चाहती है कि ये सब चीज़ें फैलें, फैलाव हो। फैलाव होने का मतलब क्या होगा कि गवर्नमेंट को पैसा देना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है। स्थानीय स्तर पर हम सरकारों के चुनाव वगैरह करवाएंगे, उन्हें जो निर्वाचित लोग होके आएंगे वो भी तो डिमांड करेंगे भाई पैसा दो हमें, कुछ विकास कार्य करवाने। तो अधिक जो अतिरिक्त वित्तीय बोझ पड़ेगा, इस वजह से क्या है, कई कई सारे राज्यों ने इस बात को अपनाया ही नहीं। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, नीति निर्देशक तत्वों में ही तो बात ये कही गई, हम नहीं अपना रहे। यानी कुछ लोग, कुछ राज्यों ने बात मानी, कुछ ने नहीं मानी, यानी समूचे भारत में एक, एक रूप में ये लागू नहीं हो पाई। तो वही बात यहाँ बताई गई है। इसके अलावा यानी सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी फोर्स क्यों नहीं किया, उसका भी एक रीजन था। उसका सबसे बड़ा रीजन था 1947 का देश विभाजन हुआ था। 1947 का ये देश विभाजन का दंश जो झेल देश झेल रहा था, ये बात आप सभी को पता है। तो जब देश का विभाजन हुआ था, ऊपर से भयंकर वाले दंगे हुए थे, तो ऐसे में सेंट्रल गवर्नमेंट की भूमिका यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट थी। यानी सेंट्रल गवर्नमेंट अगर सशक्त नहीं होती तो यकीन मानिए वो इस तरह की जो विभाजन वाली पद्धति है इसको नहीं रोक पाती। विभाजन में जो हिंसा हुई थी, हिंसा वगैरह आगे से ना हो, आगे से हमारा कोई टुकड़ा हमसे अलग ना हो, तो सशक्त नहीं हो पाते हम। तो सबसे इंपॉर्टेंट रोल वहाँ पे केंद्र का था। यानी ये एक बार तो गलती जो हो गई सो हो गई पाकिस्तान वाली, अब दोबारा हमारे साथ ऐसी गलती ना होने पाए तो जरूरी ये है कि केंद्र को मजबूत बनाया जाए। ये हमारे राष्ट्र निर्माताओं के माइंड में ये बात थी। दूसरी बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये थी कि आपके नेहरू जी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर स्थानीय शासन के पक्ष में नहीं थे। समझने वाली बात है, नेहरू और डॉक्टर बी आर अंबेडकर स्थानीय शासन के पक्ष में नहीं थे। इनके अपने अपने तर्क बिल्कुल अपने अपनी जगह सही हैं। और देखिए मेरा मानना ये ये है कि अगर मैं आज की डेट में भी देखूं तो आज की डेट में भी मुझे इनके तर्क सही लगते हैं। अब देखिए मेरी सोच क्या है, आपकी सोच क्या है, वो अंतर हो सकता है, लेकिन मुझे आज भी सही लगते हैं। क्यों लगते हैं? क्योंकि मैं स्थानीय शासन की जो पद्धति है अपने इर्द गिर्द में देख चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर उस हिसाब से मुझे इनके तर्क सही लगते हैं। हो सकता है आपके यहाँ कोई अच्छा सरपंच हो, ठीक है, कोई नगर निगम का अच्छा अध्यक्ष हो, तो आपको वो लगता हो कि भाई स्थानीय शासन बेटर है, लेकिन मुझे स्थानीय शासन बेटर नहीं लगता है। ये मैं अपनी राय बता रहा हूँ, आप लोगों की क्या राय है उससे मैं कंसर्न नहीं कर रहा हूँ। तो वहां पर नेहरू जी भी यही मानते थे कि अति स्थानीयता को राष्ट्र की एकता और अखंडता के लिए खतरा मानते थे। हकीकत बात यह है कि कोई व्यक्ति जब स्थानीय स्तर से जुड़ा होगा, अपने स्थानीय हितों से जुड़ा होगा, वो राष्ट्र के बारे में नहीं सोच पाएगा, कभी देश के बारे में नहीं सोच पाएगा। ऑब्वियस सी बात है, सोचने वाली बात है कि भाई किसी व्यक्ति का केवल और केवल अपने क्षेत्र तक झुकाव हो, केवल क्षेत्र की समस्याओं तक झुकाव हो, क्या वो एक अखंड राष्ट्र की एकता अखंडता के बारे में सोच पाएगा? नहीं सोच पाएगा। नहीं भाई, वो यही सोचेगा कि भाई हमारे जिले का विकास हो या हमारा खुद का विकास हो, वो राष्ट्र के स्तर पर नहीं सोच पाएगा। पहली बात तो नेहरू जी का कथन ही बिल्कुल सही था। Doctor B R Ambedkar, doctor B R Ambedkar ने भी ये बात दोहराई कि भाई कि ग्रामीण भारत में एक तो जातिवाद बहुत ज़्यादा है, इसकी वजह से आपसी फूट का बोलबाला है। तो ऐसे में अगर हम ग्रामीण भारत में ये हम पकड़ा दें, मान लीजिए ग्रामीण भारत में स्थानीय शासन की अवधारणा को रख दें, तो क्या होगा, यानी कि उद्देश्य ही मटियामेट हो जाएगा, यानी यानी उद्देश्य खत्म ही हो जाएगा। जो हम चाह रहे हैं कि भाई लोकतंत्र खड़ा हो, लोकतंत्र में लोग सक्रिय रूप से सहभाग करें, खड़ा हो पाए लोकतंत्र, ये हो ही नहीं पाएगा। क्योंकि स्थानीय स्तर पर आप देखते होंगे सबसे ज़्यादा जातिवाद अगर आपको कहीं देखने को मिलता है वो ग्रामीण परिवेश में ही देखने को मिलता है। आज भी है मौजूद, ऐसा नहीं आज खत्म हो गया है। सबसे ज़्यादा जातिवाद आप देखेंगे तो ग्रामीण परिवेश में ही है। तो जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर का मानना यही था कि ग्रामीण जो भारत है, अगर ग्रामीण भारत में ये सब चीज़ें रख दी जाएँ तो ऑब्वियसली बात है लोगों में वैचारिक वैमनस्य, आपसी रंजिश, ये सब चीज़ें आएंगी और जो हम लोगों को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं वो लोग ऐसे करके आगे नहीं बढ़ पाएंगे। यानी हम लोगों को चाह रहे हैं लोग शिक्षित होकर आगे बढ़ पाएँ, लोग यहाँ पर आपसी विद्वेष, आपसी रंजिश वाली भावना में उलझ कर रह जाएंगे। तो बहरहाल दोनों नेताओं का इस बात में पक्षधर नहीं थे इस बात के कि ये स्थानीय शासन वाली पद्धति को यहाँ पर उस समय संवैधानिक रूप से मजबूत बनाया जाए, पक्षधर नहीं थे। लेकिन बहरहाल ऑब्वियसली बात है जब गांधी जी की शर्तें चली आ रही थी शुरुआत से ही तो ऑब्वियसली बात है माननी पड़ी हैं। लेकिन हाँ वही बात है एंड में माननी पड़ी है। लेकिन यहाँ पर वही बात संविधान सभा के बहुत सदस्य चाहते थे भारत में लोकतंत्र का आधार जो है ग्राम पंचायतें हों, लेकिन इस बात की उन्हें गहरी चिंता थी कि गांव में गुटबाजी अन्य बुराइयों के मौजूद होते शायद ऐसा करना ठीक नहीं हो। यानी सबके माइंड में ये बात थी गांव में गुटबाजी बहुत ज़्यादा होगी। अगर मैं आज की बात बताऊं तो यकीन मानिए स्थानीय निकाय के जो चुनाव होते हैं वो सरदर्द होते हैं। सरदर्द क्यों होते हैं मैं बता रहा हूं, अपने स्तर पर बता रहा हूं। हम लोग जो ग्रामीण स्तर के लोग हैं, ग्रामीण स्तर के शहरी स्तर के लोग हैं, तो यहाँ पर हम लोग बहुत सारे लोग हैं, मेरा मानना ऐसा नहीं बहुत सारे लोग इनसे बचते हैं। बचने का रीजन क्या है, यहाँ पर आपसी विद्वेष भावनाएं बहुत ज़्यादा पैदा होती हैं। वो पहली बात पॉइंट आउट कर लेते हैं भाई फलाना आदमी है, फलाने आदमी का लिंक फलाने से है तो हमें वोट नहीं मिलेगा, अब कि हम इसे देख लेंगे, ये है वो है, यानी चुनावी रंजिश बहुत ज़्यादा होती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यही निकल के आती है, स्थानीय स्तर के जो निकाय के चुनाव होते हैं, क्योंकि यहाँ पर हर व्यक्ति एक दूसरे से गहरे यानी गहरे तौर पर जुड़ा भी होता है, जान पहचान भी होती है, तो बातें भी आदमी ये लगा लेता, अनुमान लगा लेता है कि भाई फल, वो फलाने आदमी का वोटर है, वो फलाने आदमी का वोटर है। तो ऐसे में एक चुनावी रंजिश वाला माहौल यानी गुटबाजी वाला माहौल बहुत अच्छा खासा क्रिएट हो जाता है। जबकि विधानसभा लोकसभा वाले इलेक्शन में इतना ज़्यादा गुटबाजी नहीं होती है। ये बात आप देखेंगे वहाँ पर इतनी ज़्यादा गुटबाजी नहीं होती है और ना ही वहाँ पर ऐसे हर कैंडिडेट पर हर घर पर नज़र रख पाना संभव होता है। यहाँ पर यही होता है गाँव वालों में, आपने देखा होगा यहाँ पर हर घर पर नज़र रखी जाती है, हर घर में कितने कैंडिडेट, चार कैंडिडेट है, पांच कैंडिडेट हैं, पांच पांच के पांचों कैंडिडेट वोट डाल के आए या नहीं आए, और अगर कोई कैंडिडेट नहीं डाल के आया वोट क्यों नहीं डाल के आया, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो ये बात इनके निर्माताओं के माइंड में भी थी कि भाई हम जो ये चीज़ रख रहे हैं, इस चीज़ की हम पैरोकारी कुछ लोग कर रहे हैं, लेकिन क्या ये सक्सेस हो पाएगा, तो ये बात इनके माइंड में भी थी। तो यहाँ पर बहरहाल ये सब चीज़ें थीं, यानी मेन चीज़ ये थी नेहरू जी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के समर्थन में नहीं थे। देखिए ये बात मैं क्यों यहाँ पर आपसे फोर्सफुली यानी कि जोर देकर बोल रहा हूँ, अगर कहीं लाइन लिखी आ जाए कि नेहरू और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के कहने पर ये रखी गई तो आप इसको बिल्कुल ऑप्शन को गलत कर देना, ठीक है। इस वजह से मैं बता रहा हूँ आपको, क्योंकि इस तरह के ऑप्शन देखे गए हैं पहले भी। ये खास करके ये आपका स्थानीय शासन वाली पद्धति का यहाँ पर जो कह सकते हैं जो पैरोकार रहे हैं वो महात्मा गांधी जी रहे हैं, डॉ नेहरू और डॉक्टर बी आर अंबेडकर नहीं है, ठीक है, ऐसे मैं कहने का चाह रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब भारत में स्थानीय शासन को कब मान्यता मिली है, कब यहाँ पर स्थानीय शासन को जो है कह सकते हैं स्ट्रांगली यहाँ पे मान्यता मिली है, वो हम देखेंगे। तिहत्तरवां चौहत्तरवां संशोधन तो आप सभी को याद है, ठीक है, लेकिन इससे पहले भी कुछ काम हुए थे। इससे पहले आपका 1952 में क्या एक आया है, उन्नीस सौ बावन में सामुदायिक विकास कार्यक्रम ये लाया गया था, यानी कि स्थानीय शासन को बढ़ावा देने के लिए 1952 में यहाँ पर यानी कि आपका सामुदायिक विकास कार्यक्रम यानी कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम लाया गया था। यानी कि यहाँ पर इसी जो पृष्ठभूमि है कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम की पृष्ठभूमि में ही ग्रामीण इलाके में त्रिस्तरीय पंचायती राज की सिफारिश भी की गई थी। तो यहाँ पर कुछ प्रदेशों ने यहाँ पर इस तरह के निकायों की स्थापना भी की थी, जैसे गुजरात में निकायों की स्थापना की गई, महाराष्ट्र में की गई, लेकिन बहुत सारे जो है राज्यों ने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया। उन्होंने कहा नहीं हम नहीं मान रहे, नहीं बहुत सारे राज्यों ने इस बात पर ध्यान ही नहीं दिया। यहाँ पर उस समय क्या था, जब आपका कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम चला था, ये जो वास्तविक जो प्रोग्राम था ये वित्तीय मदद के लिए प्रदेश और सेंट्रल गवर्नमेंट पे बहुत ज़्यादा निर्भर था, ठीक है, क्योंकि इसे स्वायत्तता ज़्यादा दी नहीं गई थी। इसके अलावा यहाँ पर ये जो स्थानीय निकायों का जो जो पद्धति यहाँ पर अपनाई गई थी, इसमें आपने ये भी देखा होगा यहाँ पर बहुत हद तक ये भी था कि कई सर, राज्य सरकारों ने इसमें उदासीनता दिखाई। उन्होंने क्या किया, स्थानीय शासन का जिम्मा जिम्मा जो था वो सरकारी अधिकारियों को सौंप दिया गया, ठीक है। यानी कई सारे राज्य ऐसे भी थे जिन्होंने क्या किया, बड़ी उदासीनता दिखाते हुए कि भाई हम नहीं करवा रहे चुनाव वगैरह, हम तो केवल सेक्रेटरी वगैरह हैं या फिर और भी हैं, उन लोगों को ये सौंप दे रहे हैं, वो देख लेंगे, यहाँ पर हम नहीं करवा रहे हैं यहाँ निर्वाचन वगैरह। तो ये सब चीज़ें देखने को मिली शुरुआत में। लेकिन 1987 के बाद क्या हुआ, इनका पुनरावलोकन स्टार्ट हो गया, यानी कि फिर से एक रिव्यू करना स्टार्ट हो गया कि भाई देखते हैं कि भाई स्थानीय शासन की अवधारणा को मजबूत करने से क्या लाभ मिलेगा, क्या हानियां होंगी। तो यहाँ पर राजीव गांधी की सरकार में, राजीव गांधी जी की सरकार में इस बात पर जोर दिया गया। ऐसे में यहाँ पर जो समितियाँ काफ़ी सारी बनी हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है पी के थुंगन समिति। तो पी के थुंगन समिति जो बनी है 1989 में, तो इसने समिति ने स्थानीय शासन के निकायों को यहाँ पर इसको जो संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश भी की है। इन्होंने ये कहा है कि भाई इनके समुचित कार्यों की सूची तय की जाए और धन प्रदान करने के लिए संविधान में संशोधन किया जाए। इसने पैरोकारी की है इन संस्थाओं के चुनाव समय समय पर हों, कार्यों की सूची तय की जाए, यानी कि क्या कौन कौन से कार्य, कौन कौन से कार्य जो इनके अधिकार क्षेत्र में आएंगे, तो पूरा इनका संवैधानिक रूप से ढांचा तैयार किया जाए। इसके लिए संविधान में ये जरूरी ये था कि एक संशोधन किया जाए और इनका पूरा जो है परफॉर्मा तैयार किया जाए, पूरा ड्राफ्ट बनाया जाए कि भाई कौन कौन से अधिकार इन्हें मिलेंगे, किस तरह से पद्धति होगी, कैसे चुनाव होंगे इनके। तो यहाँ पर पी के थुंगन समिति ने इस बात पर बल दिया है। तो ऑब्वियस सी बात है, उसके बाद यहाँ पर जो है हमारे कह सकते हैं हमारे राजनेताओं ने इस पर थोड़ा ध्यान दिया है और आगे फिर तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ है।
तो ऐसे करके यहाँ पे सरकार ने क्या है, दो संविधान संशोधनों की बात को आगे बढ़ाया है। तो यहाँ पर बताया गया है 1992 में यहाँ पर तिहत्तरवां और चौहत्तरवां यहाँ पर संसद ने पारित किया है। तिहत्तरवां आपको पता होगा स्थानीय शासन से जुड़ा हुआ है। वहीं चौहत्तरवां जो है स्थानीय शासन की नगरपालिका यानी कि गाँव से जुड़ा हुआ है, गाँव के स्थानीय शासन से जुड़ा हुआ है, और ये कहाँ से, ये शहरी यानी नगरपालिका के शासन से ये जुड़ा हुआ है। बहरहाल दोनों जो लागू हुए हैं वो 1993 में हुए हुए हैं। तो आप यहाँ पर नोट कर लेना यहाँ पे पहला पॉइंट, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक और यहाँ से लेकर ये यहाँ तक, ठीक है। तो ये आपने देख लिया कि यहाँ पर लागू 1993 से हुए, उन्नीस सौ तिरानवे से हुए हैं। यहाँ पर जो स्थानीय शासन को जो है राज्य सूची के विषय में रखा गया है, यानी कि यहाँ पर जो स्थानीय शासन जो है ये विषय राज्य सूची में रखा गया है, शुरुआत से ही राज्य सूची में था। अब चूंकि यहाँ पर इसे संविधान में संशोधन करके अलग से इसे रखा गया, इसके लिए अलग से प्रावधान रखे गए, तो पुराने चले आए चले आ रहे प्रावधानों को चेंज करना पड़ा। यानी कि यहाँ पर आपको पता होगा कि जब संविधान हमारा बना और संविधान जब लागू हुआ तो राज्य सूची में स्थानीय शासन वाली अवधारणा को रख दिया गया था। क्योंकि उस समय जो प्रावधान थे राज्य सूची में, तो उस प्रा, उन प्रावधानों में स्थानीय शासन में बहुत ज़्यादा विषय नहीं थे, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस नहीं थी, यानी मनमाने ढंग से थी। लेकिन जब यहाँ पर दोबारा तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन हो गया है, उसके बाद राज्य सूची के विषयों को चेंज करने के लिए कहा गया है, यानी कि इन्हें एक साल का टाइम भी दिया गया है कि एक साल के अंदर अंदर जो राज्य सरकार हैं अपने अपने जो कानून है अपने राज्य में, यानी पुरानी जो लिस्ट के अकॉर्डिंग कानून बनाए थे उन कानूनों को चेंज करना है ताकि नई लिस्ट जो है उसको यहाँ पर जो है यहाँ पर दर्जा मिल सके, उस उस लिस्ट को यहाँ पर अपनाया जा सके। तो इस लिस्ट के लिए एक साल का टाइम दिया है, ठीक है। यानी प्रदेशों को इन संशोधनों के आलोक में स्थानीय शासन के अपने अपने कानूनों में जरूरी बदलाव करने के लिए एक साल का समय दिया गया, ये बताया गया है। सबसे पहले बात करते हैं तिहत्तरवां संविधान संशोधन। तो तिहत्तरवां में त्रिस्तरीय बनावट है, यानी कि यहाँ पर तीन स्तर की ढांचा इसमें दिया गया है तिहत्तरवां संविधान संशोधन में। देखिए यहाँ पर सबसे निचले जो पायदान है, सबसे निचला पायदान है, इसमें रखा गया है ग्राम पंचायत को। यहाँ पे ध्यान रखना, सबसे निचले पायदान पर यहाँ पर ग्राम पंचायत आती है, जो कि इसके दायरे में क्या है, एक या फिर इससे ज़्यादा गांव आएंगे। वहीं इसका जो मध्यवर्ती स्तर है, यानी जो मध्यवर्ती स्तर पर क्या आएगा, यहाँ पर मंडल आएगा। मंडल का मतलब खंड, यानी यहाँ पर खंड या तालुका जिसे कहते हैं, यानी बी पायदान का जो मंडल है, मंडल का है, इसे खंड कहते हैं, कहीं ब्लॉक कहते हैं, तालुका भी कहा जाता है, ये मध्यवर्ती स्तर का है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पता ही होगा, इसे मंडल या तालुका पंचायत कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि मंडल या तालुका पंचायत ये कहीं कहीं कुछ कुछ राज्यों में नहीं भी है। मान लीजिए कुछ राज्यों का स्वरूप छोटा है तो मंडल या तालुका बनाने की वहाँ जरूरत नहीं पड़ी है, ठीक है, ये बात यहाँ पर बताया गया है। लेकिन अमूमन जो बड़े बड़े राज्य हैं, जैसे यूपी जैसे राज्य हैं, वहाँ पर मंडल भी है, ठीक है। तो यहाँ पर वही बताया गया, ब्लॉक ब्लॉक भी है हमारे यहाँ। अगला यहाँ पर है, अगला आपका चौथा सबसे ऊपर का पायदान है, ये जिला पंचायत का स्थान है, यानी इसके दायरे में पूरा ग्रामीण इलाका आ रहा है। तो आपने यहाँ पर ये नोट कर लिया होगा। तो त्रिस्तरीय पद्धति है इसमें।
अब देखिए यहाँ पर ग्राम पंचायत के लिए वोटर कौन होंगे, तो यहाँ पर ये बताया गया है इसमें तिहत्तरवें संविधान संशोधन में कि ग्राम सभा यहाँ पर अनिवार्य रूप से बनाई जाएगी और ग्राम सभा में जो जो व्यक्ति हैं, जो जो वयस्क मताधिकार वाले वयस्क व्यक्ति हैं, वो सब ग्राम सभा के सदस्य होंगे। यानी कि पंचायती हलके में जो भी ग्राम मतदाता के रूप में दर्ज व्यक्ति है वो ग्राम सभा का सदस्य होता है। तो ऐसे करके ये बनाई गई है, ये ये आप यहाँ पर लिख लेना अगला पॉइंट करके, ठीक है। यानी तिहत्तरवें संविधान संशोधन के जरिए ग्राम सभा अनिवार्य रूप से बनाई जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर इसका सब पॉइंट पाँचवें का ये आप यहाँ पर नोट कर लेना। तो यहाँ पर ग्राम सभा के बारे में यहाँ पर इस जो है कार्यों के लिए फैसला कौन लेगा, यहाँ पर लेगा फैसला प्रदेश, यानी जिस स्टेट से कंसर्न कर रहा है वही स्टेट फैसला लेगा, क्योंकि ये राज्य सूची का विषय है। अगर हम चुनावी प्रक्रिया की बात करें तो यहाँ पर तीनों स्तर के जो चुनाव होते हैं, यानी आप समझ रहे होंगे निचले स्तर का जो पायदान है आपका ग्राम पंचायत है, मध्यवर्ती यानी कि आपका जो तालुका पंचायत है या फिर मंडल पंचायत है, उसके ऊपर जो जिला पंचायत है, इन सब के चुनाव जो होते हैं वो जनता करती है, प्रत्यक्ष जनता करती है और हर पाँच साल में, यानी हर पाँच साल की अवधि में होते हैं, कभी-कभी पाँच साल से पहले भी हो जाते हैं। मान लीजिए भंग कर दी गई है, पंचायत को भंग कर दिया गया है, तो उस स्थिति में छः माह के अंदर नए चुनाव हो जाने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख लेना इनके चुनाव पद्धति के बारे में, अपने हिसाब से लिख लेना, यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है उस अकॉर्डिंग लिख लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर आरक्षण की बात की जाए तो देखिए आरक्षण में सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी आरक्षण के बारे में, रिजर्वेशन के बारे में, जो कि विधानसभा लोकसभा में नहीं है। लोकसभा और विधानसभा वाला मैंने पोर्शन जब पढ़ाया था वहाँ बताया था कि वहाँ पर वन थर्ड सीटें जो है महिलाओं के लिए रिजर्व करने की बात चल रही है, लेकिन अब तक कोई भी कानून नहीं लाया गया है। बहरहाल यहाँ पर तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन ने ऑलरेडी वन थर्ड सीटें जो है महिलाओं के लिए रिजर्व करती हैं, यानी कि यहाँ पर जितनी भी पंचायतें हैं उनमें एक तिहाई सीटें जो है महिलाओं के लिए रिजर्व रहेंगी, महिलाओं के लिए आरक्षित रहेंगी, चाहे वो एस सी एस टी की महिलाएँ हों या कोई भी हों, उन सब के लिए यानी एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित हैं ही हैं। इसके अलावा आपको पता ही है रिजर्व कैटेगरी में अनुसूचित जाति, जनजाति, तो यहाँ पर इनके जनसंख्या के अनुपात में इनकी की गई है व्यवस्था। इसके अलावा कुछ राज्यों में ओबीसी यानी अन अदर बैकवर्ड क्लास जो है आपकी अन्य पिछड़ा वर्ग है, इनको भी आरक्षण की व्यवस्था दी गई है, ये बात आप जानते हैं आरक्षण में, ठीक है। यानी एस सी एस टी को मिला है और ओबीसी को मिला है, ये बात आप जानते हैं। तो यहाँ पर आरक्षण की बात करें तो आरक्षण केवल किसी एक निचले स्तर तक नहीं है, तीनों ही स्तरों पर दिया गया। त्रिस्तरीय व्यवस्था में तीनों ही स्तरों पर आरक्षण की व्यवस्था की गई है। तो यहाँ पर आप सेकंड पॉइंट में आप लिख लेना कि एस सी एस टी के लिए रिजर्व सीटें जनसंख्या के अनुपात में, या फिर कुछ राज्यों में क्या है ओबीसी के लिए भी यहाँ पर आरक्षण दिया गया है। और आरक्षण का जो है आपका जो है यहाँ पर तीनों ही स्तर पर यानी अध्यक्ष पद तक आरक्षण दिया गया है। यहाँ पर बताया गया है, देखिए यहाँ पर एक बात ध्यान देना यहाँ पर सिर्फ सामान्य श्रेणी की सीटों पर ही महिलाओं को एक तय आरक्षण नहीं है, जो आपकी एस सी एस टी वर्ग की जो सीट है उन पर भी आरक्षण है। यानी कि यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि आप लोग कहते हैं जनरल सीट है, जनरल सीट पर सब लोग खड़े हो सकते हैं, यानी किसी भी जाति का खड़ा हो सकता है। तो यहाँ समझने वाली बात है, आरक्षण का प्रावधान केवल जनरल सीट पर ही नहीं किया गया है, चाहे वो S C S T seat हो, रिजर्व हो, सभी को मिलाकर यहाँ पर आरक्षण का प्रावधान है और वन थर्ड सीटें रिजर्व रहेंगी रहेंगी, ठीक है। तो ये यहाँ पर नोट कर लेना थर्ड पॉइंट, ठीक है, यहाँ से लेकर ये यहाँ तक, यहाँ पे समझ गए हो तो स्किप कर देना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, विषयों का स्थानांतरण, यानी कितने विषय रखे गए हैं। देखिए यहाँ पर उनतीस विषय जो पहले राज्य सूची में थे उन्हें ग्यारहवीं अनुसूची में डाल दिया गया, यानी कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के जरिए आपके संविधान में एक नई अनुसूची जोड़ी गई, ग्यारहवीं अनुसूची। तो यहाँ पर ऐसे उनतीस विषय जिनकी पहचान की गई जो कि आपके ग्राम यानी पंचायती स्तर से बिलोंग करते हैं, तो वो इस सूची में हस्तांतरित कर दिए गए। तो इन कार्यों का जो वास्तविक नियंत्रण किनके हाथ में है, प्रदेश के कानून पर निर्भर करता है। कौन कौन से विषय दिए गए हैं वो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट विषयों के बारे में बताया गया है। जैसे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कृषि है, लघु सिंचाई, जल प्रबंधन है, ये सब चीज़ें हैं। ये उनतीस विषय ऐसे करके यहाँ पे रखे गए हैं इनमें, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं इनके बारे में कानून वगैरह कौन बनाएगा, प्रदेश सरकार बनाएगी, ये बात आप समझ लीजिए। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी ये कह रहा है, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी ये बोल रहा है कि पंचायतों की शक्ति, प्राधिकार और उत्तरदायित्व तो किसी प्रदेश की विधायिका कानून बनाकर ग्यारहवीं अनुसूची में दर्ज मामलों में पंचायतों को ऐसी शक्ति और प्राधिकार प्रदान कर सकती है। यानी कि इनके संबंध में अधिकार, इनके संबंध में जो आपके जो दिए गए हैं विषय, इन्हें कम ज़्यादा करना किसके हाथ में है, ये प्रदेश सरकार के हाथ में है, ठीक है। वो आपने यहाँ पर देख लिया है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर एक चीज़ और निकल के आती है। देखिए आपके नौवीं अनुसूची के अकॉर्डिंग कुछ आपके ऐसे क्षेत्र हैं जो जनजातियों के लिए यानी आदिवासी समाज, समाजों के लिए, आदिवासी समुदाय के लिए रिजर्व हैं। आप समझ रहे होंगे, अगर आपने नौवीं अनुसूची अगर देखी है तो उसमें क्या है, कुछ ऐसे विषय रखे गए हैं जो आदिवासी समुदायों के आसपास के लिए रिजर्व हैं। ये आदिवासी समुदायों जो है, आदिवासी समुदाय के बारे में आप जानते होंगे सदियों से वनों में रह रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है सरकार ने भी भी यही चाहती है कि भाई इनके जो संसाधन हैं या इनकी जो परंपराएं हैं, इनकी संस्कृति वो, वो बिल्कुल विलुप्त ना हो। तो इसके लिए कुछ प्रावधान ऐसे रखे गए थे जिसकी वजह से आदिवासी जो समाज है, आदिवासी जो क्षेत्र है, उनको छेड़छाड़ उनकी नहीं की गई थी, ठीक है। तो ऐसे में यहाँ पे सवाल ये खड़ा हो गया कि भाई ये जो अधिनियम तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम लाया गया है, ठीक है, इसके जरिए जो व्यवस्था की गई है स्थानीय शासन की, वो व्यवस्था इन जगहों तक कैसे पहुंचे, क्योंकि ये जगह तो पहले से रिजर्व है, यानी जो आपकी आदिवासी वाले इलाके हैं पहले से रिजर्व हैं, तो ऐसे में भाई यहाँ पर फिर कैसे ये पॉसिबल हो पाएगा। तो यहाँ पर पॉसिबल बनाने के लिए स्थानीय शासन को 1996 में आपको याद होगा पेसा अधिनियम के नाम से पेशा अधिनियम एक लाया गया, जिसके जरिए इसे बढ़ाया गया स्थानीय यानी इसे खास करके विस्तार अधिनियम कहा जाता है। तो पेशा अधिनियम लाकर इन क्षेत्रों के लिए यह पंचायती व्यवस्था के प्रावधानों को इन क्षेत्रों के दायरे में शामिल कर लिया गया। यानी शुरुआत में दिक्कत मैंने आपको वही बताया कि आदिवासी वाले क्षेत्र जो थे वो पहले से ही रिजर्व कर दिए गए थे, जब देश यानी संविधान बना था कि भाई आदिवासी क्षेत्रों में ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। लेकिन अब ये चूंकि स्थानीय शासन की अवधारणा तो मजबूती कर रही थी, यानी स्थानीय लेवल पर लोगों को यहाँ पे इन्वॉल्व कर रही थी, तो जरूरी ये था कि आदिवासी इलाके भी शामिल किए जाएँ। अब चूंकि आदिवासी इलाके इसलिए शामिल नहीं हो पा रहे थे कि पहले से कानून बना हुआ था, तो यहाँ पर मजबूरी में यहाँ पर पेशा अधिनियम लाया गया 1996 में। इसके जरिए यहाँ पे जो है इन क्षेत्रों को भी इसमें शामिल कर लिया गया। पेशा अधिनियम को विस्तार अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है, तो आप समझ रहे होंगे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये नोट लगा के लिख लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। यानी कि यहाँ से लेकर, ठीक है, इसी में सब पॉइंट करके ये लिख लेना यहाँ से, ठीक है, नोट लगा के लिख लेंगे, समझ में आ जाएगा आपको। देखिए पेशा अधिनियम में भी यहाँ पर आदिवासी समुदायों की जो ज़रूरतें हैं उन्हें ध्यान में रखा गया है। यानी नए अधिनियम में भी यहाँ पर इनके अधिकारों की रक्षा हो, ऐसा ना हो कि नया अधिनियम लाकर हम ऐसा कर दें कहीं विस्तारवादी अधिनियम के तहत स्थानीय शासन की अवधारणा तो ले आएँ, कहीं ऐसा ना हो कि स्थानीय जो बाहुल्य आदिवासी बाहुल्य समाज है उनकी परंपराएं, उनकी अवधारणा, उनके रीति रिवाजों को नुकसान पहुंचे, ऐसा बिल्कुल भी ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर इन्हें फिर ज़्यादा प्रायोरिटीज़ में दी गई है, यहाँ बताया गया है, यानी भी अपने रीति रिवाज के अनुसार संसाधनों की देखभाल कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर कई सारे संसाधन हैं जो कि आपके ग्राम पंचायत के अधीन है, उन सब के लिए इन्हें किसकी ग्राम सभा की अनुमति लेनी पड़ती है। यानी इन क्षेत्रों में ग्राम सभा को काफ़ी स्ट्रांग बनाया गया ताकि जो उनके स्थानीय संसाधन है, ऐसा ना हो कि कोई एक व्यक्ति अपने लालच में वहाँ के स्थानीय संसाधनों का जो है मोल तोल करे, ऐसा बिल्कुल भी ना हो। तो कुछ मिला, कुल मिलाकर यहाँ पर आदिवासी इलाकों में इन्हें ज़्यादा अधिकार दिए गए हैं आदिवासी समुदायों को, ताकि यहाँ पर जो स्थानीय शासन है उनमें उनकी सक्रिय सहभागिता हो, हो पाए और इसके अलावा उसका लाभ भी मिल पाए। अब बात करते हैं राज्य चुनाव आयोग की। देखिए आपका तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, इसमें जो आपके स्थानीय शासन के चुनाव करवाने के लिए यहाँ पर राज्य चुनाव आयुक्त की बात भी की गई। यानी कि प्रदेश के लिए जरूरी ये है कि भाई एक राज्य चुनाव आयुक्त का नियुक्त करें, और ये जरूरी ये क्यों करवाने की बात की गई कि इसकी जिम्मेदारी यही है कि हर पाँच सालों पर पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव करवाए, ठीक है। और ये काम कौन करता है? ये काम करता है प्रदेश का प्रशासन, ठीक है। यानी कि इनका काम कौन कर रहा है? प्रदेश का प्रशासन करता है इसको नियुक्त करने का। बहरहाल ये पर जो आपका राज्य चुनाव आयुक्त है, ये जो यहाँ पर जो है भारत के चुनाव आयोग से संबंधित नहीं होता है, प्रदेश सरकार इसका चुनाव करती है, ये बात आप समझ लीजिए। इसके अलावा स्थानीय जो शासन वाली पद्धति है, तो इन संस्थाओं को स्थानीय प्रशासन वाली स्थानीय स्तर की संस्थाओं को वित्तीय धन की आवश्यकता भी पड़ेगी, यानी अपनी जो तमाम कार्रवाइयों को संचालित करने की वित्तीय धन की आवश्यकता पड़ेगी। तो यहाँ पर हर पाँच वर्ष पर एक प्रादेशिक वित्त आयोग का भी प्रावधान किया गया है। प्रदेशों की सरकार के लिए हर पाँच साल में ये जरूरी है कि वित्त आयोग भी बनाया जाए।
ठीक है, इसके लिए वित्त आयोग यही करेगा कि स्थानीय संस्थाओं का जायजा लेगा, आर्थिक जायजा लेगा, इसके अलावा उन्हें जो चाहिए तो उनकी मदद भी करेगा और साथ ही साथ जो राजस्व का बंटवारा है इसका भी पुनरावलोकन करेगा। तो ऐसे करके यहाँ पे राज्य वित्त आयोग की भी अनुशंसा की गई, यानी राज्य चुनाव आयोग की भी अनुशंसा की गई है इसी में, और यहाँ पर वित्त आयोग की भी अनुशंसा की गई है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर अब चौहत्तरवां संविधान संशोधन, देखिए तिहत्तरवां चौहत्तरवां बिल्कुल समान है। अब चौहत्तर में थोड़ा सा डिफरेंस ये आ जाता है कि नगरीय क्षेत्र, और नगरीय क्षेत्र के बारे में अगर आपने, मैंने ज्योग्राफी में आपको पढ़ाया था कि नगर हम किसे मानते हैं, भारत की जो जनगणना के अकॉर्डिंग हम शहरी इलाका या नगर क्षेत्र किसे परिभाषित करते हैं, वो हमने भारत की जनगणना के अकॉर्डिंग आपको पता होगा कि कम से कम किसी क्षेत्र में पाँच हज़ार जनसंख्या हो, कामकाजी पुरुष पुरुष जो है, कामकाजी का मतलब ये है प्राथमिक कार्यों में संलग्न व्यक्ति ना हो, पचहत्तर परसेंट जनसंख्या जो है द्वितीय तृतीय सेक्टर में वहाँ पर लगी हो, ठीक है। इसके अलावा जनसंख्या का घनत्व तो चार सौ वर्ग किलोमीटर हो, तो ऐसे करके ऐसे क्षेत्र को हम नगरीय क्षेत्र या शहरी इलाका कहते हैं। आपको पता है भारतीय जनगणना के अकॉर्डिंग हमारे यहाँ यही मानक चला आ रहा है। तो ऐसे करके सन 2011 में हमारे यहाँ इकतीस फीसद जो जनसंख्या थी वो शहरी इलाके में रहती थी, यानी हमारी सन 2011 की जनगणना हमें ये बताती है कि भारत की इकतीस फीसद जनसंख्या जो है वो आपके शहरी इलाके में रहती है। तो यहाँ पर बहुत हद तक आपका जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन है वो ऑब्वियस सी बात है बिल्कुल सेम यही है, इसमें कोई अंतर नहीं है, ठीक है। और आप जनगणना की परिभाषा आप पहले से जानते हैं। देखिए अगर जो लोग नहीं जानते हैं, पहली बार पढ़ रहे हैं, वो आप लिख लेना, पहली बार पढ़ रहे हैं तो लिख लेना, और जो लोग ऑलरेडी ज्योग्राफी कवर कर चुके हैं इलेवन ट्वेल्थ वाली वहां पर लिख चुके हैं तो वो स्किप मार सकते हैं। ये मैं आपसे आपको मतलब आपके सहूलियत के अकॉर्डिंग बोल रहा हूँ, यानी जो लोग पहले लिख चुके हैं वो सोचें कि सर अब हम दोबारा लिखें, क्योंकि आप लोग पहले लिख चुके हैं तो छोड़ दीजिए, और जिन लोगों ने नहीं लिखी है वो आप लिख लीजिए कि हमारे यहाँ जो मानक ये माना गया है जनगणना के अकॉर्डिंग कि भाई शहरी इलाका कौन सा हो, नगरीय इलाका कौन सा होगा, तो वो यहाँ पर हमारा ये मानक माना गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर सब चीज़ें सेम टू सेम वही हैं। अब देखिए यहाँ पर जो आपके शहरी निकायों के जो विषय हैं उनके लिए यहाँ पे बारहवीं अनुसूची लिखी गई है, यानी जैसे आपने देखा होगा कि ग्रामीण स्तर के जो विषय हैं तो उनके लिए राज्य ने क्या किया है, यहाँ पर ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी है, वहाँ पर उनतीस विषय रखे हैं उसमें। वैसे ही यहाँ पर क्या है अठारह विषय हैं इसमें, ठीक है, और अठारह विषय किसमें रखे गए हैं, बारहवीं अनुसूची में रखे गए हैं, ठीक है, यानी जो कि आपके शहरी निकायों से संबंधित हैं, ये आप समझ लीजिए यहाँ पर, ठीक है। यानी कि आप लिख लेना कि सर यहाँ पे प्रदेश की सरकार यहाँ पे, ठीक है, ठीक है, ये बारहवीं अनुसूची में रखे गए हैं, ये आप अपने हिसाब से नोट कर लेना पॉइंट। देखिए मैं पॉइंट यहाँ पर इसलिए नहीं डलवा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर ऊपर इसमें सब पॉइंट आएंगे तो आप अपने हिसाब से पॉइंट यहाँ पर डाल लेना। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर तिहत्तरवां चौहत्तरवें संविधान संशोधन का क्रियान्वयन। अब देखिए यहाँ पर बताया गया किस तरह से क्रियान्वयन हुआ, क्या क्या लाभ मिले बताया गया। कुछ राज्य ऐसे थे जैसे एमपी था, राजस्थान था, क्योंकि राजस्थान के नागौर में सबसे पहले स्टार्टिंग हुई थी।
पंचायती राज की, ठीक है। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ उनसठ से यहाँ पर नागौर जिले से स्टार्टिंग हुई थी पंचायती राज की देश में पहली बार। ये बात आपको पता ही होगा, इतिहास में अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप जा, जाके पढ़ लीजिए कि हमारे देश में पहली बार पंचायती राज आज़ादी, यानी कि हमारी आज़ादी के बाद, स्वतंत्रता के बाद पहली बार पंचायती राज की स्थापना कब हुई थी? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर जिले से की गई थी, ठीक है। सबसे पहले यहीं पर राजस्थान में प्रयोग किया गया था ये वाला, इसके बाद अन्य राज्यों में हुआ था। तो बताया गया है कि भाई तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन होने के बाद क्या क्या परिवर्तन आए, तो वो बताया गया है। देखिए यहाँ पर यही बात लिखी हुई है कि भाई एमपी राजस्थान में पहले भी चुनाव हो चुके थे, ऐसा नहीं है यहाँ पे नया नहीं था। कुछ राज्यों में हर दस साल पे अपने अपने एक्सपीरियंस लिए, तो वो सब एक्सपीरियंस बताए गए हैं। यहाँ पर कहा गया है कि आज के परिप्रेक्ष्य में देखें तो ग्रामीण भारत में जिलों, जिला पंचायतों की संख्या 600 से ज़्यादा है, अब तो करीब 700 के करीब पहुंच गई है, ठीक है। प्रखंड स्तरीय पंचायत की संख्या अगर बात करें, मध्यवर्ती पंचायत छः हज़ार के करीब है, ग्राम पंचायत यानी लगभग ढाई लाख के करीब ग्राम पंचायतें हैं। शहरी भारत में बात करें सौ से ज़्यादा नगर निगम है, चौदह सौ नगर पालिका हैं, दो हज़ार नगर पंचायत हैं। देखिए ये आकार के अकॉर्डिंग होती है, नगर निगम, नगर पालिका और नगर पंचायत, शहरी निकाय ही हैं तीनों, ये अलग अलग नहीं है। देखिए ये ये अलग अलग नहीं है, ये शहरी निकाय ही हैं, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि भाई कोई ज़्यादा ही बड़ा शहर होता है तो उसे नगर निगम, ठीक है, कम जैसे आ, कम होता है कोई शहर, मान लीजिए आपने देखा होगा जिला लेवल पर नगर पालिका पाई जाती है खास करके, और कोई जैसे बहुत बड़ा बड़ा शहर है, ठीक है, तो वो नगर निगम होता है कि भाई जयपुर नगर निगम, ये नगर निगम, ठीक है, ये जो बड़े बड़े हैं जिनकी जनसंख्या ज़्यादा है, दस लाख से ज़्यादा आबादी है, उन्हें नगर निगम, ठीक है। और नगर पालिका में यानी कि जो आपके जिले छोटे छोटे जिले हैं वहाँ पर नगर पालिका और नगर पालिका के अंदर भी जो छोटे छोटे हैं इलाके, छोटे छोटे जो शहरी इलाके हैं, उन्हें नगर पंचायत कहा जाता है, ये बात आप जानते होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि इनमें निकायों में कितने कितने कैंडिडेट आ रहे हैं, निर्वाचित होकर आ रहे हैं, कितनी महिलाएं आ रही हैं, वो सब बातें यहाँ पर बताई गई हैं आंकड़ों के तौर पर। तो यहाँ पर वही सब चीज़ें कही गई हैं कि भाई इनसे लाभ भी हुआ कि बड़ी संख्या में जनप्रतिनिधियों जो है, जनप्रतिनिधि इन पर शामिल हो पाए। तो कहीं ना कहीं इन संस्थाओं की जो बनावट वगैरह है उसका भी असर पड़ा, यानी कि यहाँ पर बनावट एक जैसी नहीं है हर राज्य में। हर राज्य में देखिए मैंने आपको बताया था कि कहीं कहीं पर त्रिस्तरीय की तो बात तो हुई है, कहीं कहीं पर दो स्तर दो स्तर की आपकी जो है नगर पंचायत है, सॉरी नगर पंचायत बोल रहा हूँ कि जो ग्राम पंचायत है दो स्तर की है, कहीं कहीं चार स्तर की भी बनाई गई है, ठीक है। लेकिन बहरहाल ये यहाँ पर जो है संवैधानिक रूप से बनाना जरूरी है ना, संवैधानिक रूप से इनके चुनाव करवाना भी जरूरी है, ये इन पर बाध्यता है राज्यों पर। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, अब यहाँ पर आरक्षण के प्रावधानों का भी यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है, यानी कि महिलाओं की भारी संख्या में मौजूदगी यहाँ पर सुनिश्चित हो पाई है। अध्यक्ष और सरपंच जैसे पदों पर भी महिलाएं पहुंच पाई हैं। तो यहाँ बताया गया भाई यहाँ पर 200 महिलाएं आज की डेट में, आज की डेट से मतलब पहले के आंकड़े हैं लगभग 10 साल पहले के, जिला पंचायतों के अध्यक्ष हैं, 2000 महिलाएं प्रखंड तालुका तक पहुँच पाई हैं, अस्सी हज़ार से ज़्यादा महिलाएं जो है ग्राम जो है महिलाएं सरपंच हैं ग्राम पंचायत स्तर पर। देखिए सरपंच वर्ड जो है आपको पता होगा राजस्थान में सरपंच वर्ड यूज करते हैं, ठीक है। वहीं अगर यूपी में बात करें तो यूपी में प्रधान वर्ड यूज करते हैं, कंफ्यूज मत हो जाना, नाम नाम देखिए, नाम आप अपने अपने अकॉर्डिंग नाम रखे हैं लोगों ने। सरपंच यानी सरपंच क्या है राजस्थान, सॉरी प्रधान जो है राजस्थान में मध्यवर्ती वाले को कहते हैं, लेकिन यहाँ पर सर आ, अपने यहाँ पर यूपी में बात करें तो यूपी में प्रधान होता है यहाँ पर, ठीक है।
तो यहाँ पर सरपंच नहीं है, यूपी में सरपंच नाम नहीं दिया गया, तो नाम वगैरह ये सब अपने अपने अकॉर्डिंग रखे गए हैं, ये आप कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। नगर निगम की बात करें तो तीस महिलाएं मेयर महापौर भी हैं, तो ये सब बातें इसमें लिखी हुई हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा महिलाएं आई हैं, लेकिन अब मैं यहाँ पर कुछ इसकी जो खामियां हैं वो भी गिनवा दे रहा हूँ। महिलाएं वास्तव में ज़्यादा से ज़्यादा महिलाएं तो आई हैं, लेकिन कुछ बातें आपने क्लास सेवन्थ में पढ़ी थी, क्लास कुछ बातें मैं यहाँ पर वही दोहरा रहा हूँ। महिलाओं के आने का मतलब ये नहीं है कि वास्तव में महिलाएं सशक्त सशक्त हो गई हैं, वास्तव में महिलाएं अपने आप डिसीजन ले पा रही हैं। काफ़ी बार क्या होता है कि भाई महिला सीट जब रिजर्व होती है तो लोग क्या करते हैं, अपनी पत्नी अपनी माता जी को खड़ा कर देते हैं नाम मात्र के लिए, वो चुनकर आ जाती हैं और पूरा प्रशासन कौन चला रहे हैं वहाँ पर, पुरुष चला रहे हैं। यानी आप देखेंगे पुरुष जो मुखिया है वही पूरा प्रशासन चला रहा है, महिलाएं तो केवल नाम मात्र की यहाँ पर हैं, ये भी देखने को मिलता है। दूसरी बात यह है कि भाई यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, स्थानीय स्तर पर योग्यता नहीं रखी गई है, यानी एलिजिबिलिटी नहीं रखी गई है कि भाई कुछ पढ़ा लिखा होना भी जरूरी है। हालांकि राजस्थान जैसे राज्यों में क्या है, वहाँ पर अनिवार्य कर दिया है कि आपके पास पाँचवीं पास की योग्यता होना अनिवार्य है, पाँचवीं पास तो होंगे ही होने चाहिए, ठीक है। कई सारे राज्यों में अंगूठा टेका रहे हैं, तो ऐसे व्यक्ति जो आप समझ रहे होंगे जो बिल्कुल पढ़ना लिखना नहीं जानते हैं, तो वो अपने अधिकारों का प्रयोग कैसे कर पाएंगे? वो जो जो विषय रखे गए हैं राज्य सूची के तहत ग्यारहवीं अनुसूची में जो विषय रखे गए हैं उन पर कैसे क्रियान्वयन कर पाएंगे, कैसे उन पर डिसीजन ले पाएंगे? ऑब्वियस सी बात है कठिन होगा। दूसरी बात आप ये जान रहे होंगे कि स्थानीय स्तर का जो प्रशासन है, चूंकि सबसे ज़्यादा राजनीतिक विद्वेष इसी में पैदा हो रहे हैं, तो यहाँ पर भी ये कहीं ना कहीं एक रंजिश का माहौल क्रिएट हो जाता है और ऐसे में ये जो लगातार ये स्थानीय शासन की अवधारणा है विफल सी हो जाती है। यानी ये बात अक्सर आपने देखी होगी और ये आपने महसूस भी की होगी कि वास्तव में नहीं चल पाती है। लोग यानी कोशिश तो बहुत करते हैं लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है। तो यहाँ पर वही सब बातें बताई गई हैं कि भाई शेड्यूल्ड कास्ट की कितने कितने कैंडिडेट आए हैं, यहाँ पर वो आंकड़े बताए गए हैं कि भाई कितना आरक्षण का प्रावधान दिया गया है, ये सब चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बहरहाल एंड में वही सब चीज़ें जो हैं बताई गई हैं कि क्यों सक्सेस नहीं हो पा रहा। सक्सेस ना हो पाने का रीज़न ये है कि भाई यहाँ पे जो प्रावधान रखे गए हैं, प्रावधानों में इन्हें बहुत कम अधिकार दिए गए हैं, यानी कि स्वतंत्रतापूर्वक करने की छूट इन्हें नहीं मिल पाई है। रीज़न क्या है कि भाई जो अनुदान के लिए ये राज्यों की तरफ या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ हाथ फैला के मांगते हैं, क्यों? क्योंकि इन्हें जो अधिकार दिए हैं, जैसे कर वसूलने का अधिकार दिया गया, टैक्स लगाने का अधिकार दिया गया, ये उन अधिकारों का प्रयोग कर ही नहीं पा रहे हैं, कर वसूल नहीं पा रहे हैं, या फिर और भी जो वित्तीय अधिकार हैं वो ज़्यादा इन्हें दिए नहीं गए हैं। तो मजबूरी इनकी ये बन गई है कि भाई विकल्प ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे बताया गया संसाधनों के आवंटन के बारे में विकल्प चुनने की ज़्यादा शक्ति इन्हें नहीं है, यानी कहीं ना कहीं ना कहीं ना कहीं राज्यों का हस्तक्षेप ज़्यादा है, राज्य सरकारों का हस्तक्षेप इनके ऊपर ज़्यादा है। तो ऐसे में ये सब प्रतीकात्मक बन के रह गए हैं। यानी कि यहाँ पर आप समझ रहे होंगे, ये वर्ड खुद लिखा है इस एनसीईआरटी किताब ने कि वास्तव में प्रतीकात्मक बन के रहेंगे और नाम नाम की संस्थाएं बनकर रह गई हैं। ऐसा नहीं है कि आप सभी जगह ऐसा हो, लेकिन हाँ मोस्टली अगर नब्बे फीसद की बात करें तो नब्बे फीसद जो स्थानीय सरकारें वो हैं वो प्रतीकात्मक ही बनकर रह गई हैं, इनका कोई ढंग का काम नहीं है। हकीकत बात यही है, प्रतीकात्मक ही है। केवल टेन परसेंट में अगर हम बात करें तो कुछ जगहों की हैं जहाँ पर पढ़े लिखे व्यक्ति निर्वाचित होकर आ रहे हैं, वो उन जगहों की हैं, वरना आप अगर इन सब स्तरों पर देखें तो यह हकीकत यही बन गई है कि काम बिल्कुल ढंग से नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे वही सब चीज़ें बताई गई हैं। एंड में एक बात और बताई गई है कि भाई इनसे राजस्व की उगाही मात्र दशमलव दो चार परसेंट का योगदान दे रहे हैं ये लोग, यानी ये कुल राजस्व की उगाही में इतना योगदान दे, दे रहे हैं, जबकि सरकारी खर्चा इन पर कितना हो रहा है, चार परसेंट का सरकारी खर्चा इन पर व्यय हो रहा है। समझ रहे होंगे कि राज्य इन पर जो है कितना ज़्यादा धन खर्च कर रहे हैं, लेकिन इनसे फ़ायदा कम हो रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है राज्य जो है ज़्यादा इन पर आ, कहा जाए ज़्यादा तो अधिकार देगा नहीं, क्योंकि भाई जहाँ पर राज्य को घाटा हो रहा होता है राज्य वही चीज़ों को जो कटौती करता है उनमें। तो वही बात यहाँ पे बताई गई है। यानी ये मोस्टली क्या है, ये स्थानीय निकाय प्रदेश और केंद्र सरकार की ओर वित्तीय मदद के लिए निर्भर रहते हैं। दूसरी बात आपको वही देखने को मिलेगी, यहाँ पर जो मौजूद व्यक्ति हैं, जनप्रतिनिधि वगैरह हैं, वो इतने ज़्यादा सक्षम नहीं है कि अपने अधिकारों का प्रयोग कर पाएँ या फिर स्वतंत्र रूप से डिसीजन ले पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पर वही सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। बहरहाल आगे चलकर अगर ऐसे और प्रावधान बने और आगे चलकर अगर लोग शिक्षित हो जाएं तो यकीन मानिए ये पद्धति भी सुधर जाएगी। ये जो स्थानीय शासन वाली पद्धति है, स्थानीय शासन वाला जो टॉपिक है वो भी सुधर जाएगा, वहाँ पर आने वाले लोग भी सुधर जाएंगे। लेकिन अभी क्या है, अभी हमारे यहाँ जनता इतनी ज़्यादा जागरूक नहीं हो पाई है, तो इस वजह से स्थानीय शासन की जो अवधारणा जो है पूरी तरह से सफल नहीं हो पाई है, ठीक है। तो I hope आपके मन, मन में जो है स्थानीय शासन से रिलेटेड विचार थे वो क्लियर हो गए होंगे। वैसे आप क्लास सिक्स सेवन एट्थ में डिटेल में पढ़कर आए हैं, आपने यहाँ भी एक बार पढ़ लिए, तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।